पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
नमस्कार, मैं हूं सागर कुमार। Bharat Live की विशेष पेशकश खेल समझिए देख रहे हैं आप। देखिए, पहले तो बहुत बहुत माफी चाहेंगे आपसे, पिछले दो दिनों से खेल समझिए नहीं हो पा रहा था। खेल समझिए जो है वो सुबह सुबह का पहला विश्लेषण होता है और तमाम दर्शकों का लगातार प्यार हम लोगों को जिस प्रकार मिल रहा है, हम क्षमा प्रार्थी हैं। देखिए, आज एक बड़ी अपडेट आई है, उसको लेकर आज हमारा खेल समझिए है। सुबह सुबह तमाम दर्शकों का हम स्वागत करते हैं। देखिए, सबसे पहले आज का जो मुद्दा है उसको हम लोग समझ लेते हैं। नीतीश के फैसले से NDA गठबंधन का गड़बड़ाया मैथ, कुशवाहा चिराग मांझी में कौन इन कौन होगा आउट। देखिए, हमारे साथ बाबा हैं। बाबा अपने जो राजनीतिक इनके अनुभव हैं, पत्रकारिता का लगभग दो दशकों का अनुभव है, उस अनुभव से खेल समझिए में पर्दे के पीछे की क्या कहानी है उसको लेकर आते हैं, समझाते हैं कि आखिर Bihar के राजनीतिक गलियारों की जो हलचल है वो किस लिए तेज है और उसके प्रभाव आने वाले समय में क्या पड़ेंगे। बाबा, NDA गठबंधन का गड़बड़ाया मैथ, नीतीश ने ऐसा कौन सा फैसला ले लिया बाबा?
सबसे पहले तो देखिए <clears throat> मैथ गड़बड़ाने का जब आप परीक्षा हॉल में जाते हैं और आपको पता नहीं होता क्वेश्चन आएगा क्या,
जी जी
तो आपकी थोड़ी सी आप परेशान होते हैं।
जी
लेकिन जब आपके सामने क्वेश्चन आ जाता है और आप पढ़े हुए हैं तो आपको पता चल जाता है कि क्या कुछ करना है।
जी
जब क्वेश्चन ही असमंजस में हो तो मैथ तो गड़बड़ाएगा ही ना।
जी जी जी
यहाँ नीतीश कुमार ने पूरा का पूरा क्वेश्चन ही गड़बड़ा दिया है।
अच्छा।
आप पूछने जाते हैं किसी भी राजनीतिज्ञ से तो वो क्या कहता है?
जी
आप पूछते हैं ना कि नीतीश कुमार आपके तरफ आएंगे NDA के नेताओं से, ना ना बाप रे बाप, उनको कौन स्वीकार करेगा।
जी जी <laughs> हाँ, बट
आप आरजेडी के लोगों से पूछते हैं कि नीतीश कुमार क्या उधर जाएंगे, तो क्या कहते हैं, अरे नहीं, हम लोग में सब कुछ ठीक ठाक है, तो सब ठीक है, सब सेट है।
जी सब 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 सेट हो चुका है।
ये देखिए, राजनीति का ये ऐसा चौपर है जिस पर हर कोई अपनी अपनी बाजी चलता है, लेकिन जीतेगा वही जिसकी गोटियां ज़्यादा होंगी।
जी बिल्कुल जी
खैर, इन सारी बातों को लेकर के जिस तरह से नीतीश कुमार ने एक बड़ा फैसला लिया है, जिसका बेसब्री से इंतज़ार हमें था कि ये फैसला सही हो जाए तो हम सही हो जाएं, क्योंकि हम पर बहुत दबाव था नीतीश कुमार को लेकर के।
जी जी बिल्कुल जी जी बिल्कुल जी जी
लगातार एक नहीं कई चैनलों से, हम चैनल का मतलब सिर्फ मीडिया चैनल की बात नहीं कर रहे हैं, पॉलिटिकल चैनल की बात कर रहे हैं, सामाजिक समीकरण की बात कर रहे हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल जी
सब जगह से जो हम पर दबाव आ रहा था कि आपने ये कैसे कह दिया कि वो संयोजक नहीं बनेंगे, तो भाई ये हम बात आज नहीं कह रहे हैं।
बिल्कुल नहीं बनेंगे जी हम लोग बहुत पहले
पहले हम लोग कहते थे संयोजक नहीं बनाए जाएंगे, उसके बाद जब नहीं बनाए गए तो हम लोग ये बात कहना शुरू किए कि वो बनाने पर भी अब नहीं बनेंगे।
जी जी
आज नीतीश कुमार जी, आपको बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने हम सभी को सही कर दिया।
बिल्कुल, Bharat Live के खबरों पर देखिए, हम आपको दर्शकों को फिर से बता दिए, जो दर्शक लेट से जुड़े हैं या फिर Bharat Live के डेली के दर्शक नहीं हैं उन लोगों को बता देना चाहते हैं कि Bharat Live ने पहले ही प्रेडिक्ट कर दिया था, बहुत पहले ही हमारे जो संपादक नमन मिश्रा सर हैं और खेल समझिए में बाबा ने भी प्रेडिक्ट कर दिया था कि नीतीश कुमार, पहले तो हमने प्रेडिक्ट किया था कि वो संयोजक बनाए नहीं जाएंगे, उसके बाद फिर जब वो बातें खत्म हो गई तब नीरज कुमार का जो बयान आता है उसके बाद से लगातार हम लोगों ने कहना शुरू कर दिया कि नीतीश कुमार को संयोजक बनाने के लिए NDA तैयार है, लेकिन अब नीतीश कुमार संयोजक बनेंगे नहीं। और बाबा आपको याद दिला दूं कि आपने ही कहा था कि जूठी थाली में कोई भी खाना नहीं खाना चाहता, और आज Bihar में जो हुआ है NDA गठबंधन की वर्चुअल मीटिंग में जो हुआ है, Bharat Live इसको पहले ही प्रेडिक्ट कर चुका था।
सागर, थोड़ा सा मैं और करेक्ट कर दूं।
बिल्कुल।
नीरज कुमार का बयान बहुत बाद में आया था। हम लोगों ने 29 तारीख को ही एक बता दिया था कि अब नीतीश कुमार ने जैसे ही अपनी पार्टी के सुप्रीमो का पद संभाला है, मैं पहले भी खबरों में बता चुका हूँ, जैसे ही सुप्रीमो का पद संभाला सारी बेचैनी दोनों तरफ बढ़ गई।
जी। जी बिल्कुल बिल्कुल जी।
नीतीश कुमार ने अनबैलेंस कर दिया दोनों खेमे को।
जी।
एक तरफ जहां I N D I A गठबंधन जिसमें वर्तमान में नीतीश कुमार अभी भी हैं, वहां उन्होंने असमंजस की स्थिति पैदा कर दी कि अब पार्टी का कमान ले लिए हैं, अब तक तो ललन सिंह थे, ललन सिंह को तो हम अपनी कमेटी में रखे ही थे, लेकिन नीतीश कुमार के लिए क्या करेंगे, नीतीश कुमार की नाराजगी का क्या करेंगे।
जी जी बिल्कुल। जी। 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 जी।
तो लालू प्रसाद ने सभी से बात किया और बात करने के बाद ये कॉन्सेंट लिया कि नीतीश कुमार को संयोजक बना दिया जाए।
जी।
लेकिन संपादक नमन मिश्रा जी ने एक बड़ा बढ़िया बात कहा था कि संयोजक बनाने के साथ साथ नीतीश कुमार के ऊपर बैताल बैठाया जाएगा।
जी। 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 जी।
उन्होंने ये बात कही थी, हमने पहली खबर में पहले भी खबर में ये बात बताया है।
जी बिल्कुल। बिल्कुल बाबा।
उन्होंने ये बात कहा था कि नीतीश कुमार को संयोजक बनाने के बाद एक अध्यक्ष बना दिया जाएगा और उसके अंडर में नीतीश कुमार काम करेंगे।
जी। जी।
यानी ये गेम था नीतीश कुमार को किसी तरह से अझुराने का।
जी।
हमने अझुराना शब्द प्रयोग किया था इससे पाँच दिन पहले, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल बाबा।
तो यहाँ जो नीतीश कुमार का फैसला हुआ संयोजक नहीं बनने का, वहाँ दोनों खेमे में उन्होंने अपनी इस चाल से, या कहा जाए इस राजनीतिक जो बिसात है, चौपर है जिस पर चला है उन्होंने गोटी, उस गोटी में दोनों तरफ के मैथ को गड़बड़ा दिया है।
जी। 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 बिल्कुल।
एक तरफ तो आप मान के चलिए कि इंडिया गठबंधन का तो बात ही अलग है, क्योंकि उसमें तो उन्होंने स्पष्ट कर दिया है कि सत्रह सीट हमारी है, उसके बाद जो तुमको करना है कर लो।
हम्म, जी।
मेरा एलाई पार्टनर जो है वो आरजेडी है, बाकी लोगों को आरजेडी कैसे हैंडल करती है वो अलग बात है।
जी। हैंडल करती है वो।
नीतीश कुमार ने ये प्रक्रिया 2020 से ही अपनाई है।
जी बिल्कुल।
2020 में भी 22 और 21, 122 और 121 सीट लेकर के उन्होंने जीतन राम मांझी को अपने तरफ रखा और वीआईपी को उधर शिफ्ट कर दिया था।
जी। जी। जी।
वो अपने अपनी सीटों में से लोगों दोनों को देना था।
जी। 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 जी
तो 17 में से बाकी बचते हैं 23 सीट।
बिल्कुल।
उन 23 सीटों में से कितना सीट आरजेडी सेक्रीफाइस करती है अपने आप को, कांग्रेस को रोक लेती है, वाम दलों को समझा लेती है, और कमोबेश अगर देखा जाए तो मुकेश सहनी भी अगर उधर पहुंचते हैं तो उनको भी एक आध दो तीन सीट चाहिए ही चाहिए।
जी। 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 बिल्कुल, बिल्कुल।
तो यार ये <coughs> ये सारे समीकरण जो हैं वो नीतीश कुमार ने पूरी तरह से उलझा दिया है, ये इंडिया गठबंधन में।
जी। जी।
लेकिन उससे भी ज़्यादा असमंजस की स्थिति NDA गठबंधन में है।
हम्म। अच्छा, NDA में भी
बिल्कुल आप लगातार इधर सुन रहे होंगे, जीतन राम मांझी हों,
जी बाबा। जी।
चिराग पासवान हों, पशुपति कुमार पारस हों, या फिर उपेंद्र कुशवाहा की बात आप कर लीजिए, ये सभी लोग अपनी अपनी तैयारियां कर रहे थे।
जी। जी, जी, जी। जी, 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 जी। अच्छा।
दावे हो रहे थे कि मैं हाजीपुर भी मेरा रहेगा, जमुई भी मेरा रहेगा, तो चाचा कहते थे कि नहीं हाजीपुर तो छोड़बे नहीं करेंगे।
छोड़बे नहीं करेंगे।
अब कौन क्या छोड़ेगा नहीं छोड़ेगा, यहाँ से बात बहुत आगे निकाल दिया नीतीश कुमार ने।
हम्म। आज अच्छा, आज चिराग चिराग पासवान बड़ा संकल्प यात्रा निकाले हुए थे हाजीपुर में।
ठीक है, वो सारी अपनी चिराग पासवान जो काम कर रहे हैं उसकी मैं सराहना करता हूँ, क्योंकि लगातार वो Bihar की राजनीति में एकदम ट्रेंड कर रहे हैं।
जी, जी। बिल्कुल।
एक युवा के नाते उन्होंने Bihar में जो जिस तरह से अपना समय दिया है, युवाओं को एकजुट किया है, एक विजन के साथ वो चल रहे हैं, Bihar फर्स्ट बिहारी फर्स्ट, ये सारी बातों को मैं अप्रिशिएट करता हूँ।
जी, जी। जी बाबा। जी।
लेकिन एक नेता के रूप में जब तक वो अपने आप को प्रमाणित नहीं करेंगे, उनके हाथ में पावर आएगा और पावर का यूज और मिसयूज कैसे करेंगे, तब उनका क्रिटिसिज्म या और भी चीज़ें की जा सकती है।
बिल्कुल बाबा।
लेकिन वर्तमान परिस्थिति में ऐसे कई नेता हैं जिनकी मैं बहुत इज्जत करता हूँ, इसलिए कि वो एक विजन के साथ चल रहे हैं।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
प्रशांत किशोर भी हैं, इनका भी मैं बड़ी सम्मान करता हूँ, क्योंकि इनके पास भी एक विजन है, कह रहे हैं कि 20 साल में हम Bihar को बदल देंगे।
पलायन रोक
क्या होगा क्या नहीं होगा ये अलग बात है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
आप आप बात कीजिए तेजस्वी यादव की, मैं उनका भी बहुत बड़ा फ़ैन हूँ।
जी। जी।
उन्होंने भी 10 लाख लोगों को पहली कलम से नौकरी देने की बात कही थी, नौकरियां मिल रही हैं, इसके लिए उनका भी बहुत बहुत हम सम्मान।
जी। आज तो उन्होंने बाबा कहा है कि दुनिया में ऐसी कोई सरकार नहीं हुई जिसने सत्तर दिन के अंदर एक ही डिपार्टमेंट में लगभग दो लाख नौकरियां दे दी।
तो खाली हाथ तो दिए कोनो एहसान थोड़े किए हैं।
जी।
अब यहाँ तो ये तो ओवरलैप है।
अच्छा।
जब पद खाली है तब ना नया सृजित किए हैं क्या?
नहीं, बिल्कुल नहीं।
बच्चा सबको पढ़ाने के लिए एगो स्कूल में एगो टीचर दो गो टीचर रहता था, सौ सौ डेढ़ डेढ़ सौ बच्चे उसी टीचर से पढ़ते थे, एक के टीचर हिंदी का टीचर हिसाब किताब दुनिया जहान सब पढ़ाता था।
बिल्कुल।
यही ना मैथ गड़बड़ाया हुआ था।
जी, जी।
अब जो ठीक है, आपने अच्छा काम किया है, इसके अलावा आप सम्राट चौधरी की बात कर लीजिए, उनका भी मैं बहुत सम्मान करता हूँ, जब से आए हैं तब से नए विजन के साथ काम करना शुरू किए हैं। ऐसे बहुत सारे नेता हैं, कितना गिना है।
बिल्कुल, बिल्कुल बाबा।
आपने देखा होगा कि इधर नितिन नवीन हमारे Bihar के ही हैं, हमारे तो, तो हमारे विधायक ही हैं, उनके बारे में भी छत्तीसगढ़ गए और वहाँ से जीता कर आए।
जी। बहुत बड़ी बड़ी जीत लेकर आए हैं वहां से।
ऋतुराज सिन्हा का नाम ले सकते हैं आप, उन्होंने भी उन्होंने भी किया।
ऋतुराज सिन्हा का चर्चा है।
कल हमारी मुलाकात भी उनसे हुई थी एक
अच्छा।
हम लोग खिचड़ी और दही चूड़ा के भोज में गए हुए थे नितिन नवीन के यहाँ, वहाँ काफ़ी लोगों से मुलाकात हुई, बहुत सारी पॉलिटिकल बातें हुई।
दही चूड़ा का। जी जी बिल्कुल।
और एक सबसे बड़ी बात वहाँ ये हुई कि वहाँ मैथ नहीं गड़बड़ाया था।
जी। अच्छा।
वहाँ हमने देखा कि जिनकी दावेदारी पटना साहिब पर है, वर्तमान भी पहुँचे हुए थे और भावी भी पहुँचे हुए थे।
जी जी बिल्कुल। अच्छा।
अब इसमें कौन किस तरफ पलड़ा झुका लेगा ये देखना दिलचस्प होगा।
हाँ। जी। बिल्कुल।
हालांकि बहुत कुछ अभी इस 2024 के चुनाव के पहले होना है।
बिल्कुल पटना साहिब।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का एक बयान से भी लगता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक नया ट्विस्ट लाने का मन में बना लिया है, वो भी देखने को मिल सकता है।
जी।
लेकिन हम मैथ की बात कर रहे थे।
बिल्कुल NDA के मैथ की बात करें।
NDA के मैथ में 40 सीटें हैं।
जी।
पिछली बार तो बहुत आसानी से नीतीश कुमार के आने के बाद भारतीय जनता पार्टी ने अपना 5 सांसद कुर्बान करके नीतीश कुमार को 17-17-6 के फार्मूला पर सेटिंग कर लिया था।
जी। बिल्कुल बिल्कुल
लेकिन इस बार नीतीश उधर जाते हैं तो क्या होगा, क्योंकि तब सिर्फ एलजेपी साथ में थी,
जी। जी। अब एलजेपी दो फाड़ हो चुकी
अब एलजेपी भी दो भाग में हो गई है।
जीतन राम मांझी आ गए हैं, उपेंद्र कुशवाहा आ गए हैं, मुकेश सहनी की भी चर्चा है।
जीतन राम मांझी हैं, उपेंद्र कुशवाहा हैं, और इन सभी लोगों की जो महत्वाकांक्षाएं हैं वो कम नहीं है।
जी। जी बाबा। बिल्कुल।
ये सभी महत्वाकांक्षी हैं और होना भी चाहिए, क्योंकि राजनीति में जो अपना वक्त दे रहे हैं, समय दे रहे हैं।
जी बिल्कुल।
मैं उपेंद्र कुशवाहा के बारे में बता दूं कि उपेंद्र कुशवाहा को अगर Bihar की जनता अगर जानती है तो उपेंद्र कुशवाहा को इसलिए जानती है कि वो हमेशा सड़क पे ही रहते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
इतना जमीनी नेता बहुत कम देखने को मिलेगा आपको Bihar में।
बिल्कुल।
उसके बाद आप बात कीजिए मुकेश सहनी की, तो मुकेश सहनी के बारे में बहुत कुछ नहीं बोलेंगे, लेकिन इतना ज़रूर कहेंगे कि वो भी आए हैं अपने समाज को उत्थान करने के लिए और बहुत हद तक उन्होंने किया भी है।
लगातार युवा का हुकूक दिलाने के लिए। बिल्कुल बड़ी रैलियां करते हैं।
कम से कम और कुछ हो चाहे नहीं हो, अपने आ, समाज के युवाओं को टोपी पहना करके 500-400 रुपया रोज़ दे करके उनसे भले ही पर्चा बैनर सटवा रहे हों, लेकिन रोजगार तो दे रहे हैं ना।
हाँ, रोजगार तो दे रहे हैं। बिल्कुल।
एक ये बड़ी बात है। इस सब के साथ साथ महत्वाकांक्षाएं और अति महत्वाकांक्षाओं का टकराव यहाँ होना है।
जी जी बाबा।
जैसे ही नीतीश कुमार इधर से कूदी मारेंगे तो भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत असमंजस हो जाएगा।
हाँ हाँ।
कभी कभी आपने रियलिटी शो देखा है,
बिल्कुल देखा है।
गाना का शो हो या नाच का शो हो, तो उसमें देखिएगा कि जो मुख्य जज होता है उस पर बड़ी जिम्मेवारी बढ़ जाती है।
जी। बिल्कुल बिल्कुल।
जो एक से एक बढ़कर के कलाकार उसमें आ जाते हैं, तो देखिएगा कि उसका चेहरे का भाव जो है ना, किसे छोड़ें किसे ये करें, ये जज करना बड़ा मुश्किल होता है।
जी। बिल्कुल बिल्कुल। मुश्किल हो जाता है।
कलेजे में पत्थर रख के कुछ करता है।
बिल्कुल हमने
2019 में कलेजे में पत्थर भारतीय जनता पार्टी ने रखा था, लेकिन कितनी बार रखेंगे।
हाँ। अब कौन रखेगा वो?
इन सारी बातों के साथ साथ एक सबसे बड़ी बात है कि अब तक जो कुछ भी हुआ है उसमें भारतीय जनता पार्टी का फैक्टर सिर्फ इतना है कि नीतीश कुमार क्यों जरूरी हैं, जिसकी चर्चा हमने कई बार की है।
बिल्कुल बिल्कुल आपने तो बहुत पहले खेल समझिए मैं बता दिया है बाबा की।
मैंने ये भी कहा था कि नरेंद्र मोदी के लिए नीतीश कुमार इसलिए ज़रूरी हैं कि अगर दूसरे खेमे में रहते हैं तो भले ही वो और कुछ करे चाहे नहीं करें, आपके घर में दूध रखा हुआ हो, गर्म करके आप रख दिए हो, ठंडा दूध हो और बिल्ली आकर खाली उसका ढक्कन गिरा दे, उस दूध का क्या करते हैं आप?
जी।
पीते हैं, उस दूध को आप बहा देते हैं।
बिल्कुल नहीं। बहादुर।
वही स्थिति है कि नीतीश कुमार और कुछ करें चाहे नहीं करें, वो दूध का ढक्कन जरूर गिरा देंगे और ये भारी पड़ जाएगा नरेंद्र मोदी के लिए।
बिल्कुल।
और नरेंद्र मोदी इस बात को जानते हैं।
अच्छा।
मैंने एक सौ चौहत्तर सीटों की बात की, इसके अलावा भी और सब सीटें हैं, लगभग ढाई सौ ऐसे सीट हैं जहां नीतीश कुमार इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, क्योंकि हिंदी पट्टी के लोग नीतीश कुमार को भले ही कुछ नहीं हो, लेकिन कुर्मी को ही खाली कह देंगे मत वोट करो, तो डैमेज तो करेंगे ना।
जी। जी, बिल्कुल। बाबा, गांधी मैदान में कल जो युवा आए हुए थे बहुत बड़ाई कर रहे थे नीतीश कुमार की, खासकर उन प्रदेशों से, उत्तर प्रदेश से लोग आए हुए थे, चंडीगढ़ से आए हुए थे, उन प्रदेशों में काफी ज्यादा युवाओं में क्रेज है नीतीश कुमार का।
जी। देखिए, नीतीश कुमार की जो अठारह उन्नीस साल से हैं, कुछ तो बात होगी जिसके चलते वो हैं।
जी। बिल्कुल बिल्कुल।
कुछ नहीं करें लेकिन भाजपा और लालू प्रसाद दोनों उनको कंधा पर बिठाने के लिए हमेशा तैयार है ना, यही उनकी विशेषता है।
जी। बिल्कुल बिल्कुल, अभी भी तैयार है। बिल्कुल।
उनकी विशेषता तो यही ना है। अब इन सारी बातों को हम आ जाते हैं सीटों पे।
जी।
अगर 40 सीट पर NDA में बंटवारा करने की ज़रूरत हो तो ये मैं बहुत अर्लियर बता रहा हूँ, लेकिन संभावनाएं इसकी बहुत ज़्यादा है कि अगर 40 सीट में बंटवारा हो तो जनता दल यूनाइटेड जो 16 सीट जीत करके आई है, उस 16 जीती हुई सीटों में से उसे कम से कम 4 से 5 सीटें छोड़नी होंगी।
जी बाबा। जी बाबा। जी। अच्छा। जी। छोड़नी पड़ेगी, ये तो बाबा आप पहले भी बता चुके हैं।
पहले भी मैंने बताया है, ये 5 से 6 भी हो सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल बाबा। अच्छा।
इसके बदले में नीतीश कुमार को और बहुत कुछ मिलेगा।
मैं ग्यारह बारह के सीट आप कर रहे हैं, दस से बारह के बीच में सीट।
बिल्कुल 10 से 10 से 12 के बीच में नीतीश कुमार को लोकसभा में सीटें मिलेंगी। और नीतीश कुमार के कई ऐसे सांसद हैं जिन पर नीतीश कुमार की कुदृष्टि है।
जी। अच्छा।
कई सांसद हैं जिनको नीतीश कुमार या तो कोई और दूसरी जिम्मेवारी बड़ी देना चाहते हैं, संगठन में जिस तरह से पार्टी थोड़ा सा ऊपर नीचे हो रहा है उसको लेकर के एक तो चर्चा ये चल रही है कि एक अति पिछड़ा समाज के सांसद हैं, उनको नीतीश कुमार पार्टी का पूरा कमाने देने जा रहे हैं, तो उनके लिए भी सांसद से ज़्यादा उनको संगठन देखना जरूरी हो जाएगा।
जी जी। जी जी। जी जी बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा। बिल्कुल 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 बाबा।
एक ये सबसे बड़ी बात है, बहुत दिन तक सांसद रह भी चुके हैं, तो एक यहाँ ये बात है, तो एक सांसद यहाँ घट जाते हैं।
अच्छा। जी।
एक सुनील कुमार पिंटू पहले ही फॉल कर फॉल लगा हो गए हैं।
पहले ही घट गए हैं। बिल्कुल। जी।
इसके अलावे भी अभी बहुत सारे लोग हैं जो भाजपा के संपर्क में हैं और कई ऐसी बातें चल रही हैं जिसको लेकर के वो अलग अलग भी हाथ पैर मार रहे हैं।
जी।
कुछ लोग तो राजद के भी संपर्क में हैं कि काहे आप टेंशन में हैं, हम तो सीटवा जिता के दे ही ना देंगे।
अच्छा। हाँ हाँ।
तो ये सारी प्रक्रियाएं चल रही हैं। तो
बाबा, ये जो खबरें निकल कर सामने आ रही थी कि नीतीश के अधिकतर सांसद जो हैं वो चाहते हैं कि NDA के साथ में रहे, इसमें कितनी सच्चाई है?
बिल्कुल यही यही सच्चाई तो मैं बता ही रहा हूँ ना।
जी।
अगर भाजपा के संपर्क में उनके सांसद जाते हैं तो इसका मतलब भाजपा से प्यार करते हैं।
बिल्कुल।
अभी जो वर्तमान परिस्थिति है उसमें दो तीन को छोड़ करके जो दो तीन वो वो ही हैं जिनका पत्ता साफ होने वाला है, वही विरोध कर सकते हैं।
जी। अच्छा।
लेकिन सभी सांसद जो हैं वो चाहते हैं कि भाजपा के साथ नीतीश कुमार आ जाएं, क्योंकि जब आंकड़ों की बात हम करेंगे ना सागर, तो नीतीश कुमार ने जातीय गणना जो किया है उसमें पिछड़ा वर्ग को सत्ताईस प्रतिशत अंक मिला है कि सत्ताईस प्रतिशत हमारे पिछड़ा वर्ग है सौ में से, इनमें से चौदह प्रतिशत सीधे यादव हैं, तो इसका मतलब तेरह सवा तेरह प्रतिशत ना बाकी लोग हैं।
जी जी बाबा। जी जी। जी जी बाबा। यादव है। बिल्कुल बिल्कुल
तो अति पिछड़ा समाज को बांट दीजिए, उसको ख़त्म कर दीजिए, यादव वर्सेस अन्य हो गया पिछड़ा में, तो ये तो शून्य बटा शून्य हो गया। अब जीत हार का आंकड़ा कहाँ से आएगा? तो अति पिछड़ा से, दलित से और सवर्ण से आंकड़ा यही ना आएगा।
जी। जी जी। बिल्कुल बिल्कुल बाबा।
तो लालू प्रसाद को चित करने के लिए सबसे पहला काम क्या करना पड़ेगा कि उनके चौदह प्रतिशत वोटर को और जो मुस्लिम समाज के वोटर हैं, इन दोनों से अधिक वोट जुटाना होगा, तो
बिल्कुल उनके पैरेलल एक वोट बैंक खड़ा करना पड़ेगा।
खड़ा करना होगा। तो भारतीय जनता पार्टी का हिंदुत्व वाला वोट है और नरेंद्र मोदी इस बात को अच्छी तरह से जानते हैं कि जब नीतीश कुमार उनके पाले में होंगे तो लौकुश समीकरण काम करेगा।
बिल्कुल है। बिल्कुल सम्राट चौधरी हैं, उपेंद्र कुशवाहा हैं।
बहुत सारी बातें हैं, इन सब लोगों से ऊपर बैठते हैं ना नीतीश कुमार।
जी। नीतीश ऊपर बैठते हैं
तो नीतीश कुमार के आने के बाद सीट शेयरिंग के समझौते को अगर देखा जाए तो नीतीश कुमार ऐसा भी हो सकता है कि वो भारतीय जनता पार्टी मुख्यमंत्री की कुर्सी भी सौंप दें।
अच्छा।
लेकिन 2024 तक अगर यह सब कुछ सेटल हो गया, जैसे ललन सिंह की नाराजगी है, ललन सिंह को मंत्रिमंडल में जगह मिल जाए
जी जी बाबा। जी। अच्छा। ये बड़ी संभावना है।
तो एक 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 ये है, ये बात हो जाएगा। आगे भी अगर ललन सिंह चुनाव नहीं लड़ते हैं तो उनको राज्यसभा भेजने की तैयारी हो, मना मना लिया जाए, उसमें भी मंत्रिमंडल में शामिल होकर भाजपा जीत करके 2024 में आती है तो एक ये बात होगी।
जी जी। जी।
दूसरी बात होगी कि नीतीश कुमार के लिए क्या व्यवस्था होगा। तो संभावनाएं व्यक्त की जा रही हैं। मामला जो अटका हुआ है वो ऐसा लगता है कि भारतीय जनता पार्टी चाहती है तत्काल नीतीश कुमार मुख्य मुख्यमंत्री की कुर्सी से त्यागपत्र देकर के भाजपा के हाथ में सौंप दें।
जी जी। अच्छा।
उसमें भी एक बड़ा ही ट्रिकी बात सामने आई है, सामने क्या आई है मतलब अंदर ही अंदर चल रही है, जो हम तक पहुंची है कि एक मुख्यमंत्री और तीन उप मुख्यमंत्री का एक चल रहा है।
चल रहा है। जी बाबा। अच्छा ये ये बहुत बड़ी बात बता रहे हैं बाबा आप।
हाँ, ऐसा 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 भीतर भीतर चल रहा है जिसमें पिछड़ा, अति पिछड़ा, दलित, सवर्ण, इन सभी को और सभी को कुछ ना कुछ प्रतिनिधित्व दिया जाए, जिससे कि आने वाले 2024 और 25 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रीय जनता दल को पूरी तरह से चित कर दे।
हाँ। जी जी। तो बाबा वो मुख्यमंत्री जो होगा क्या भाजपा के खेमे से होगा?
यहीं पर बात आकर अटकी हुई है, क्योंकि मुख्यमंत्री जो है वो भारतीय जनता पार्टी चाहती है कि अभी से नीतीश कुमार हमको दे दें, लेकिन नीतीश कुमार का मानना यह है कि 2024 के चुनाव में जो परिणाम आएंगे उस परिणाम के बाद नीतीश कुमार फैसला करेंगे, या फिर 2024 में ही 25 का चुनाव साथ में करा दिया जाए।
जी जी। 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 अच्छा। अच्छा।
नीतीश कुमार यहाँ आकर के मामला जो थोड़ा सा अटका हुआ है, और ये भी मामला 22 तारीख के बाद किसी भी दिन सॉर्ट आउट हो सकता है।
अच्छा।
24 तारीख को संभावना व्यक्त की जा रही है कि कोई बड़ा फैसला दोनों तीनों खेमे में से आ सकता है।
जी। जी। अच्छा।
और ये कहीं ना कहीं इस बात की तरफ इशारा करेगा कि कुशवाहा, चिराग, मांझी कौन आउट होगा, कौन इन होगा।
जी। जी जी जी। अच्छा।
क्योंकि आपको हमने बताया कि 16 सीटों में से चार सीट पाँच सीट छोड़ना पड़ेगा, तो ये छः सीट छोड़ना पड़ सकता है।
जी। जी जी बिल्कुल।
तो इसमें क्या होगा? तो भारतीय जनता पार्टी का कहना है कि आप अपनी 16 सीटें अपने पास रख लीजिए और आप अपने एलाइज पार्टनर को जो भाग करके आपके यहाँ से मेरे यहाँ आए हैं उन सभी लोगों को सीट बांट दीजिए।
जी। बिल्कुल। जी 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 जी। जैसे जीतन राम मांझी हो गए, उपेंद्र कुशवाहा।
जैसे जीतन राम मांझी को, कुशवाहा को बांट दीजिए, चिराग पासवान को हम समझ लेंगे, ठीक है, क्योंकि चिराग पासवान पहले भी भारतीय जनता पार्टी के खेमे में रहे हैं, उनके साथ समझौता हो जाएगा।
अच्छा। जी। बिल्कुल बिल्कुल। जी।
अब ऐसी स्थिति में देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि क्या उपेंद्र कुशवाहा जो नई स्ट्रेटजी बनेगी, नया फार्मूला बनेगा, उसमें अपने आप को सेट कर पाते हैं कि नहीं कर पाते हैं।
जी। जी। जी जी। लेकिन बाबा आज जो खबर एक सामने निकल कर आई कि पारस गुट के जो सांसद हैं चंदन सिंह, उनका बयान आता है, वो नीतीश कुमार को अपने पाले में बुलाते हैं, तो क्या मतलब इसको किस तरीके से देखते हैं बाबा आप?
वो भी तो वही है ना, वो तो भी तो NDA में है ना, तो बुला कहाँ रहे हैं?
NDA में ही है बाबा।
वही ना बुला रहे हैं।
जी।
नीतीश कुमार अगर इधर आते हैं, एलजेपी का सीट जो होगा उसमें हो सकता है कि पारस वाला सीट एक उनको मिल जाए, या भाजपा के पास जो सीट बढ़ेगा उसमें उनको मिल जाए।
जी। जी। अच्छा। जी।
देखिए सारी चीज़ें वही हैं, खेल असल में नीतीश कुमार के उन सोलह सीटों पर है, कोई छेड़छाड़ बाकी के सीटों पर नहीं हो रहा है, ना भाजपा के सत्रह सीटों पर हो रहा है।
जी। अच्छा। जी।
भाजपा उम्मीदवारी बदल सकती है, लेकिन सीट तो उसके पास सोलह है, उस सोलह को बढ़ा करके अट्ठारह और बीस करना चाहती है।
हम्म। तो अच्छा।
बात यहाँ आकर के अटकी हुई है। वो चार सीट में सिमटा लेना चाहती है चिराग पासवान और पशुपति कुमार पारस को, तो बाकी के जो सोलह सीटें हैं उसमें से अगर इधर निपट जाता है तो भाजपा के पास बीस सीटें हो जाएंगी और चार सीट चिराग पासवान को दे करके और पशुपति कुमार पा, पारस को जय सियाराम कह सकती है, या हो सकता है कि उन, उनके साथ विशेष कुछ बन जाए तो उनको एक राज्यसभा दे सकती है, लेकिन उसकी संभावनाएं भी कम नजर आती हैं।
जी जी बिल्कुल। जी। बिल्कुल। जी। अच्छा। हाँ, राज्यसभा दे बिल्कुल। जी।
असल बात यह है कि इसके बाद क्या नीतीश कुमार के साथ कुशवाहा, मांझी और चिराग पासवान, कुछ ये सब रहना चाहेंगे तो निश्चित रूप से जीत सबको बढ़िया लगता है, कारण कि हाँ सत्ता की मलाई सभी खाना चाहते हैं।
जी। जी जी। हाँ, ये ये मेरा भी सवाल था बाबा। अच्छा, सत्ता की मलाई सब खाना चाहते। हम्म।
कुछ लोग जनसेवा के लिए तो कुछ लोग अपनी सेवा के लिए, लेकिन खाने के लिए सभी तत्पर रहते हैं।
बाबा आरसीपी सिंह का क्या होगा?
देखिए आरसीपी सिंह का नीतीश कुमार के उधर जाने के बाद कहा तो ये जा रहा है कि नीतीश कुमार सबको माफ़ करने वाले हैं, वो आरसीपी सिंह को भी हो सकता है माफ़ कर दें।
अच्छा।
जब वो रणवीर नंदन तो उनके बहुत करीबी हैं, रणवीर नंदन का तो बात ही अलग है।
रणबीर नंदन? बिल्कुल। अभी भी
नीतीश कुमार और रणवीर नंदन में बहुत ही माने अलग तरह का, बिल्कुल बिल्कुल रणवीर नंदन के एक मतलब इनविटेशन पे वो उनके साथ आते हैं और रणवीर नंदन को बहुत मानते भी हैं।
अभी भी जब रणवीर नंदन बुलाते हैं तो वो दौड़े चले आते हैं। जी जी। अच्छा।
रणवीर नंदन ने भी बहुत सारा काम किया है जदयू के लिए, जो काम कोई और नहीं कर सकता था।
अच्छा। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ये सब सारी बातें हैं, उन सब बातों को खोलने का कोई मतलब तो है नहीं, लेकिन इतना मान के चलिए कि नीतीश के इस फैसले ने NDA के भीतर जो है वो हल, हलचल कहीं ना कहीं मचा दिया है और गड़बड़ा दिया है पूरा का पूरा समीकरण।
बिल्कुल बिल्कुल। बाबा। हम्म। हम्म। हम्म।
उस समीकरण में नीतीश कुमार अब क्या फैसला करते हैं और भाजपा कैसे उनसे डील करती है, ये बड़ा ही महत्वपूर्ण प्रश्न होगा।
हम्म। बाबा, जीतन राम मांझी का एक ट्वीट है, उसको भी हम दर्शकों को दिखा देना चाहते हैं। देखिए, आपकी स्क्रीन पर एक ट्वीट चल रहा होगा जीतन राम मांझी का। उन्होंने लिखा है, अब किसी को राजा बनाने का सपना दिखाकर सेनापति बना दीजिए तो वो काहे का सेनापति बनेगा। जवाब तो लालू जी को देना चाहिए कि आखिर वो नीतीश जी के साथ ऐसा काहे किए। अच्छा भला आदमी को सपना दिखाकर कैसा बना दिया सब, हम बहुत दुखी हैं।
नहीं तो आप पहले भी आपको पता है ना, आपको याद होगा कि मजाक मजाक में मैंने ऐसे ही एक नेता से जो नीतीश कुमार को छोड़ करके गए हैं, मैंने मजाक में आप सुन रहे थे, मैंने मैंने कहा था कि आप लोग तो जा करके वहाँ दरी चादर तो बिछा ही दिए हैं, अब नीतीश कुमार जी को जाकर बैठवे ना करना है।
जी। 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 जी, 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 बाबा। जी। जी। जी, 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 बाबा। चलिए, तो देखिए ये सब चर्चाएं चलती रहती हैं गेम समझिए में हम तो देखिए ये जो चर्चाएं हैं Bihar की राजनीति में काफी ज्यादा अहम रोल अब अपना रही हैं। देखिए कल जब से इंडिया गठबंधन की वर्चुअल मीटिंग खत्म हुई है, नीतीश कुमार ने पद ठुकराया है और मल्लिकार्जुन खड़गे उसके अध्यक्ष बने हैं, तब से लगातार जो बयानबाजियों का दौर है वो शुरू हो गया है। लेकिन जो कयास लगाए जा रहे थे कि नीतीश कुमार अब NDA गठबंधन के पार्ट हो सकते हैं, उसमें कहीं ना कहीं एक ईंटा और लग गया है, उसमें एक कदम और बढ़ गया है। फिलहाल हम दर्शकों से भी कहेंगे कि अगर आपके भी कुछ सवाल हैं बाबा से, वैसे तो आप सवाल करते थे लेकिन पिछले दो दिनों से खेल समझिए नहीं आ रहा था, तो आपके भी कुछ सवाल हैं, आपके भी कुछ सुझाव हैं, तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। देखते रहिए Bharat Live. बहुत बहुत धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।